हेलो दोस्तों, अभी आपको हम बताने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स में विद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैसे ज्ञात करते हैं। इसके लिए आपको डायग्राम बना लेना है फटाफट, और आपको डायग्राम जो है यहाँ पर हम दर्शा दिए हैं, ध्यान से देखिएगा। दोस्तों यहाँ पर ए बी जो आप देख रहे हैं, ए बी एक विद्युत द्विध्रुव है, इलेक्ट्रिक डायपोल है, जिसके मध्य में वो कोई बिंदु है जिससे आर दूरी पर पी एक बिंदु है जिस पर हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। ठीक है, तो हम यही चीज को लिखे हैं कि माना कि ए बी एक इलेक्ट्रिक डायपोल है जिसके मध्य में ओ कोई बिंदु है जिससे आर दूरी पर पी एक बिंदु है, अक्षीय स्थिति इसे कहते हैं। अगर एंगल जीरो डिग्री बना रहा है बिंदु द्विध्रुव के साथ बिंदु पी, तो वह कहलाता है अक्षीय स्थिति। अगर 90 डिग्री कोण बनाता है तो वो कहलाता है निरक्षीय स्थिति। यही बिंदु अगर ओ के साथ 90 डिग्री कोण बनाएगा तो क्या कहलाएगा, निरक्षीय स्थिति। और अगर जीरो डिग्री के एंगल बनाता है तो ओ बिंदु के साथ अगर ये पी बिंदु देखिए एक ही लाइन में है तो कितना कोण बनाएगा, जीरो डिग्री, तो वो कहलाता है अक्षीय स्थिति। ठीक है, तो अक्षीय स्थिति में हम लोग जो है विद्युत तीव्रता कैसे निकालते हैं, तो माना कि ए बी एक इलेक्ट्रिक डायपोल है जिसके मध्य में ओ कोई बिंदु है जिससे आर दूरी पर पी एक बिंदु है जिस पर हमको विद्युत तीव्रता ज्ञात करनी है। विद्युत तीव्रता का एक फॉर्मूला होता है, किसी बिंदु आवेश का विद्युत तीव्रता क्या होता है, one by four pi epsilon naught Q बटे आर स्क्वायर. तो हम लोग जो है पहले प्लस क्यू आवेश का विद्युत तीव्रता निकाल लेते हैं। क्या होगा, तो प्लस है धन आवेश है तो तीव्रता बाहर की ओर होगा, और ऋण आवेश है तो तीव्रता अंदर की ओर होगा, क्योंकि आप लोग जानते हैं विद्युत तीव्रता एक सदिश राशि है। ठीक है, तो प्लस क्यू आवेश का तीव्रता क्या होगा, one by four pi epsilon naught Q बटे, और यहां से यहां तक की दूरी कितनी होगी, तो ओ से पी की दूरी आर है दोस्तों। अगर ये दूरी माइनस कर दीजिएगा तो यहां से यहां तक दूरी हो जाएगा आर माइनस एल का होल स्क्वायर। ठीक है, दूरी यहां ओ से बी की दूरी हो जाएगी एल, क्योंकि ओ मध्य में है, टोटल यहां से यहां तक दूरी टू एल है, तो ये दूरी क्या कहलाएगा दोस्तों, ये कहलाएगा एल, और ये भी दूरी क्या कहलाएगा एल। ये एल को अगर माइनस कर दीजिएगा तो यहां से यहां तक दूरी कितनी हो जाएगी, आर माइनस एल का होल स्क्वायर। ठीक है, तो प्लस क्यू आवेश का तीव्रता हो गया one by four pi epsilon naught, आवेश है क्यू और दूरी कितना हो गया आर माइनस एल का होल स्क्वायर, और इसकी दिशा धन आवेश है तो तीव्रता बाहर की ओर होगी, ऋण आवेश रहेगा तीव्रता अंदर की ओर होगी। ठीक है, तो इसका तीव्रता हो गया ई वन, जो कि दिशा क्या है बी से पी की ओर। उसी प्रकार से माइनस क्यू आवेश का निकाले तीव्रता, तो क्या होगा one by four pi epsilon naught, आवेश माइनस है तो इसके कारण तीव्रता अंदर की ओर होगी। ठीक है, और दूरी यहां से लेकर यहां तक तो कितना होगा, यहां तक है आर और ये दूरी एल, तो आर प्लस एल का होल स्क्वायर। अब दोनों को कंपेयर कीजिए, ई वन और ई टू में देख लीजिए, दोनों में तीव्रता ई वन जो है वो ज्यादा है, ई टू कम है, क्योंकि देख लीजिए सेम कहानी है, यहाँ पर आर माइनस एल के होल स्क्वायर से भागा दिए हैं, यहाँ पर आर प्लस एल के होल स्क्वायर से भागा दिए हैं। अगर हम ज्यादा से भागा देंगे तो मान कम आएगा, कम से भागा देंगे ज्यादा मान। देखिए आर माइनस एल कम हुआ, कम से भागा दिए हैं तो ई वन ज्यादा आएगा और ई टू कम आएगा।
आर माइनस एल का होल स्क्वायर कम है और आर प्लस एल का होल स्क्वायर क्या है, ज़्यादा है। तो ज़्यादा से भागा दीजिएगा कम मान, कम से भागा दीजिएगा तो ज़्यादा मान। तो ई वन और ई टू में कौन ज़्यादा होगा, ई वन ज़्यादा होगा, ई टू कम होगा, और दोनों का डायरेक्शन एक दूसरे का अपोजिट है, इसलिए ज़्यादा में से कम घटा दीजिए, परिणामी तीव्रता निकल जाएगा। ज़्यादा कौन है, ई वन, कम कौन है, ई टू। तो परिणामी तीव्रता जो निकालेंगे ये पूरे डायपोल के कारण, वो क्या होगा, ई वन घटा ई टू कर देना, ठीक है। ई वन घटा ई टू क्यों हुआ, क्योंकि दोनों का डायरेक्शन एक दूसरे का अपोजिट है, इसी कारण से, ठीक है। तो परिणामी तीव्रता हम क्या लिखेंगे, ई वन का मान ये है, घटा में ई टू का मान कर देना है, ठीक। देखिए दोस्तों यहाँ, यहाँ पर हम लिख दिए हैं परिणामी तीव्रता ए वन घटा ई टू, ई वन ये है, ई टू ये है, दोनों में कैलकुलेशन करेंगे, दोनों में कॉमन कितना है तो Q by four pi epsilon common ले लिए, यहाँ बचा one by R minus L का होल स्क्वायर और यहाँ बचेगा one plus R plus L का होल स्क्वायर, ठीक है। एलसीएम सब लिए, इसको इससे मल्टीप्लाई किए, इसको इससे मल्टीप्लाई किए, सॉल्व करने पर आपको इस प्रकार से सॉल्यूशन करने पर आपको आएगा ये, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो स्क्वायर को साइलेंट पहले कर लीजिए, A plus B into N S B, A square N S B square हो जाएगा, फिर स्क्वायर दे देना है। ये तो कैलकुलेशन है, मैथमेटिक्स है यहाँ से, ठीक। आप लोगों को पता है विद्युत ध्रुव आघूर्ण होता है आवेश का परिमाण गुना द्विध्रुव की लंबाई, यानी पी बराबर होता है क्यू गुना टू एल। तो इसको जो है क्यू गुना फोर आर एल को हम क्यू गुना टू एल गुना में टू आर लिख सकते हैं, क्योंकि दो दूनी चार आर एल हो जाएगा। क्यू गुना टू एल घटा हम पी लिख सकते हैं और ये टू are they दिए। अब आर और एल में आपको चित्र देख लीजिए, आर और एल में जो है आर जो है वो एल के कंपेरिजन में क्या है, ज्यादा है, इसीलिए एल स्क्वायर को हम लोग क्या है नगण्य राशि मान लिए, और जो नगण्य राशि है उसको एलिमिनेट कर देंगे, उसको हटा देंगे, तो क्या बचेगा one by four pi epsilon naught two P R, ये आर स्क्वायर के स्क्वायर है यानी आर के पावर फोर हो जाएगा, एक आर ऊपर नीचे कट जाएगा तो one by four pi epsilon two P by R cube हो जाएगा, ठीक है। इसका जो है वैल्यू देख लीजिए one by four pi epsilon two P by R cube हो गया, और इसका डायरेक्शन निगेटिव से पॉजिटिव की ओर होगा, क्योंकि आप लोग ई वन में से ई टू घटा है और ई वन का डायरेक्शन है निगेटिव से पॉजिटिव, और सॉल्व करने पर मान भी पॉजिटिव आया है, तो इसका डायरेक्शन हो जाएगा निगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की ओर, ठीक है। यह मान अक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र तीव्रता के लिए आवश्यक है। विद्युत द्विध्रुव के कारण देख लीजिए अक्षीय स्थिति विद्युत तीव्रता निकल गया, और जिसका डायरेक्शन होगा नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की ओर, क्योंकि हम लोग ई वन में से ई टू घटाए, क्यों घटाए, क्योंकि ई वन बड़ा है और ई टू छोटा है, इस कारण से सॉल्व कर दिए। और एग्जाम में आप लोग को इतना लिख देना है, फाइव मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है।